Hi everybody, welcome back to another video, कैसे हो आप लोग, I hope आप सुभी लोग अच्छे हो और दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को IIT मदरास द्वारा प्रवाइड एक free online course के बारे में बताने वाला हूँ जो की artificial intelligence से related होने वाला है जैसा कि आप हमारे screen पे देख सकते हो, मैंने Swam का official portal खोला हुआ है, यहाँ पे IIT मदरास अभी एक free online course प्रवाइड कर रही है, Artificial Intelligence, Search Methods for Problem Solving यह 12 हपते का एक course होने वाला है, जो हर students के लिए कोई भी इसमे apply कर सकता है, कोई भी इसमे enroll कर सकता है, एक भी रुपय आपको pay नहीं करना होगा तो अब हम बात कर लेते हैं, जो online course है, इसके बारे में description, कौन से students इसमें enroll कर सकते हैं, audiences क्या होने वाले हैं, prerequisite क्या होने वाले हैं तो audience की बात करें, तो कोई भी UZPG का student, जो computer science पढ़ रहा है, या फिर जिसको data science, artificial intelligence के बारे में सीखना है, वो इस course में enroll कर सकता है prerequisite की बात करें, तो कोई भी इसमें prerequisite जैसा कुछ नहीं है, इसमें आराम से आप enroll कर सकते हो, सब कुछ इसमें पढ़ाया जाएगा अब हम बात कर लेते हैं, course layout के बारे में, कि इस course में आपको क्या क्या पढ़ाया जाएगा तो जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये course 12 हपते का होने वाला है, 26 जुलाई 2011 को स्टार्ट हो रहा है इस course का end date 15th of October 2021 है, और इस course में एक examination होगा, जिसके बारे में अभी मैं आप लोग को बताऊँगा 23 October को होने वाला है, तो इस course के बारे में और भी अगर आप जानना चाहो, course layout के बारे में तो सबसे पहले आपको history, introduction वगरा बताया जाएगा, artificial intelligence का, उसके बाद, जो philosophy है, mind, reasoning, competition वगरा उसके बारे में बताया जाएगा जैसे ही आप देख सकते हो, game theory वगरा, board games and game tree algorithm, mini max, alpha beta and sss study, यह सारे जो algorithms हैं, आपको सब कुछ बताया जाएगा तो यह course का layout ऐसे structure किया गया है, कि इसमें जो भी artificial intelligence के algorithms हैं, वो सारा कुछ आपको सिखाया जाएगा जैसे algorithm, backtracking आपको बताया जाएगा, forward checking वगरा, सब कुछ आपको बताया जाएगा books and references कुछ देगा हैं, आप books refer कर सकते हो, बट कोई problem नहीं है, अगर course आपके वल पड़ो, तो भी आपके लिए more than enough होगा course की certificate की बात करें, तो जैसे मैंने आपको बता दिया, आप course का certificate चाहो तो ले सकते हो, अगर ना चाहो तो कोई problem नहीं है अगर आपको course का certificate लेना है, तो आपको एक exam देना होता है, exam 23 October को है, उसके लिए आपको यहाँ पे 1000 रुपे पे करने होते हैं, यहाँ पे देख सकते हो, यह 1000 रुपे पे करने होते हैं, अगर आपको certificate चाहिए तो जो की optional है, अगर आप exam देते हो 1000 रुपे पे करके तो आप उसमें से आप देख सब तो exam score में आपका 75 से 30 होना चाहिए, final score में आपका 100 में से 40 से अबब होना चाहिए, तो ही आपको certificate मिलेगा, यह जो certificate यहाँ मिलता है, यहाँ पे जो website दिया गया है, यहाँ से आप verify कर सकते हो, तो इनका certificate का value बहुत अच्छा होता है, और IT मदरास artificial intelligence के basic concepts को, या फिर problem solving के concepts को सीखना चाहते हैं, उनके लिए best course है, क्योंकि इसमें आपको बहुत ही अच्छे च्छे जो algorithms हैं, जैसे A star, यहाँ पे देख सकतो finding optimal paths, branch and bound A star, यह सारा कुछ आपको बताया जागा, जो कि अधर आप courses purchase करते हो, किसी आधी platform से, तो वहाँ पे explanation के साथ आपको detail नहीं मिल पायागा, तो यह course बहुत ही important है, इसमें आप जरूर से enroll करना, यही एक वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया कि IIT Madras, कौन सा आपना free online course provide कर लिए students के लिए, अगर वीडियो अच्छे लगी हो, तो अपने दोस्तों के साथ भी share कर देना, ऐ झाल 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 झाल झाल